Hello friends, friends क्या आप जानते हैं कि construction में टोटल कितने तरह के बीम यूज किए जाते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो ये वीडियो पूरा देखें और साथ ही साथ आप हमारे चैनल को subscribe करके बेल बटन भी जरूर दबाएं हमारी आगे आने वाली सभी लेटेस्ट अपकमिंग वीडियो से अपडेटेड रहने के लिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कि बीम होता क्या है, तो दोस्तों वर्टिकल लोड्स को कैरी करने वाला बीम एक हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चरल मेंबर है जो बिल्डिंग स्ट्रक्चर का एक मेजर कंपोनेंट होता है। यह आपकी रूफ के नीचे होता है जिसे कॉलम support करते हैं। यह मेनली ब्रिजेस, ट्रसेस और दूसरे अदर स्ट्रक्चर्स जो वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लोड कैरी करते हैं वहां यूज किया जाता है। ओके फ्रेंड्स, तो आइए अब जानते हैं Types of beam के बारे में। फ्रेंड्स, रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिफरेंट कंडीशंस के लिए बहुत से तरह के बीम्स construction में यूज किए जाते हैं, जैसे simply supported beam, cantilever beam और भी बहुत से। तो आइए इन सभी बीम्स के बारे में जानते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ मैं आपको इन सभी टाइप्स के बीम्स का एक ओवरव्यू दूंगा। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम इन सभी पर डिटेल में बात करेंगे। तो बेसिकली construction में बीम्स को चार टाइप्स की कैटेगरी में बांटा गया है, जैसे सपोर्ट्स और एंड support के बेस पर। इस कैटेगरी में हमारे छह टाइप के बीम आते हैं। Number one simply supported beam, number two fixed beam, number three continuous beam, number four overhanging beam, number five cantilever beam और नंबर सिक्स प्रोप्ड कैंटिलीवर बीम। तो इस कैटेगरी में ये छह टाइप के बीम आते हैं। दूसरी कैटेगरी है बेस्ड ऑन इक्विलिब्रियम कंडीशन। इस कैटेगरी में बेसिकली दो टाइप के बीम होते हैं, number one statically determinate beam और number two statically intermediate beam. Next category है बेस्ड ऑन क्रॉस सेक्शन। तो क्रॉस सेक्शन के बेस पर भी दो टाइप के बीम होते हैं, नंबर वन आई बीम और नंबर टू टी बीम। और जो फोर्थ कैटेगरी है वह है बेस्ड ऑन ज्योमेट्री। ज्योमेट्रिकली ये तीन टाइप्स के होते हैं, number one straight beam, number two curved beam और नंबर थ्री टेपर्ड बीम। तो ये construction में टोटल थर्टीन टाइप्स के बीम आते हैं डिफरेंट कैटेगरीज में, जिनके बारे में यहाँ हमने सिर्फ एक ओवरव्यू देखा है कि कम से कम आपको ये तो पता होना ही चाहिए कि construction में टोटल कितने टाइप्स के बीम होते हैं। हाँ, इनकी पूरी डिटेल्स हम one by one next video में डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद करूंगा कि ये जानकारी आपकी नॉलेज को इन्हेंस करेगी और आपको जानकारी अच्छी लगेगी। और जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, हमें सोशल मीडिया ग्रुप्स में भी ज्वाइन करें, सभी लिंक आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Okay friends, thanks for your great attention, good bye and take care.